हेलो फ्रेंड्स हेलो विध्यार्थी मित्रो मुझ्छू अनिल कांकरेचा अपनो दोस्त अने आजे आपड़े वाद करशू धोरण 5 विशेई हिंदी सेमेस्टर पेलू अने पाठ पाँच मो आ पाठ नो एक वीडियो आनि पेला आपड़े मुखी चुई काशी आ पाठ नो आ बिजो विडियो छे पाठ नो नाम छे चीडिया घर की सेर प्राणी संग्रहलाईनी सेर करवी मुलाकात लेवी तो पेला विडिया नी अंदर जे काई हतू तेनू थोड़ू रिविजन आपड़े करी लेगे जेथी आगड़ वदवामा पाठ समझवामा आपने सारी रिते सरड तारे तो गिता नाम नी छोकरी होई छे ते पोताना दादा जी साथे आवा प्राणी संग्रहलाईनी मुलाकात लेवा जाई छे तिया एक सिहनू पांजरू होई छे तिया लोकोनी घणी बदी भीड जोवामाडे छे सीह छे ते जोर्थी अवाज करे छे गर्जना जेने कई यह छे आपने अने लोको डरी अने पाच्छड हटी जाई छे सामे एक वांदरो होई छे ते मगफडी अने केडा खातो होई छे दादा जी सू के छे के जो सामे सू लखे लूँ छे के चिडिया घरना जानवरोंने खाना देना मना है चिडिया घर के जानवरोंको खाना देना मना है चिडिया घर मा राखेला जे जानवरोंचे ने काईपन खावानू आप वानी मनाई छे गीताबोई लिके जो सामे काड़ा मुढ़ावारो वांदरो दादा जी हस्वा लाईगा अने किदू? कि बेटी तेने लंगूर केवाईचे आ लंगूर नू मुढ़ू काड़ू होईचे तेनी बाजू मा एक जगिया उपर एक गेंडो होईचे इना नाकू पर मोटू बदू सिंगड़ू होईचे अप आठापणे आएं सुधी जोयो तो अवे त्यांती आगड़ वधारी है साथ वाले बाड़े में लेके बाजूनों जे वाड़ो छे में लंबी गर्दन वाला जिराप धिरे धिरे टहल रहा था धिरे धिरे हाली चाली रही होतो गीता दादा जी को खींचते हुए आगे ले गई दादा ने खींच याने त्यां ले गई गई वहाँ भालू आपड़े जेने रींच कही है ची ये दो पेरो पर खड़ा था बाजू में पांजरू एनू पनहतू तेनी बाजू में एक तालाब में रंग भी रंगी मचली और बतक तेर रही थी ये लेके खणा बदा माचलाओ और बतक ये तड़ाओनी अंदर तरी रही आथा गीता ने दादा जी को दूसरी और इसारा करते हुए कहा दादा जी दादा जी वह देखिये पथर चल रहा है नामों वह बाड़क छे ने खबर तो छे ने के सूँ छे तेने की दू के जो पहला पथर चाली रही हो छे दादा जी उसे समझाती हुए बोले बिटिया यह कछुआ है पाणी मां क्यारे पथर तरतो नथी बेटा आ काच बो छे जब इसे डर लगता है तो वह अपनी गर्दन और पेर अपने खोल में छिपा लेता है ज़्यारे यहने डर लागे चए त्यारे यहनी खोल एटले के उपरनी जिये कड़क larva डाल होई छे यहनी अन्दर पतानी गर्दन हात औने पेर अंदर छूपावी लिया चे अंदर खिय ची लिया छे खोल इसका रक्षक है अवे आचे काचबो चे ये उपर नी ढाल चे ये ये येनू रक्षन करे चे केम की खुब च सकत अने कठन ओई चे गीता दोड कर आगे गई आगडवी दी एक बड़े तालाब में मगर तेर रहे थे अवे आग बाजुमाजे तड़ावतु येमा मगर केचे घणा बधा हिंसक प्राणी गणाई चे तरी रहे आता जेसे ही एक मगर ने मुह खोला किताने डरकर दादाजी का हाथ पकल लिया केम के मगर चे ये जारे येनू मूटू चे खोले चे मूटू चे रहे फाड़े चे त्यारे घणूज बिहामनोंने भयानक ये आखो नजार ओई चे कुछ ओर आगे बड़ा कुछ ओर आगे बड़े सोरी कुछ ओर आगे एक बड़ा पिंजरा था थोड़ा आगड़ गिया अले एक मूटू पिंजरू आतु उसमें बहुत सी चीडिया थी घणी बदी चकली ओए महा थी गीता ने खुसी से ताली बजाई नाना बाड़ को छे यावा बदा द्रस्यों नजारा जोई अने खुबज आनन्द मावे जे और कहा देखो वह हरियल तोता लिला कलर नो तोतो एडले के पोपट चकली हती पोपट हता दादा जी ने कहा हा और उधर देखो वह सफेद वाला विदेशी पक्सी जेने कातुवा केवा मावे चे गुजराती माईने आपड़े काका कोवा कहिये ची इसे कातुवा केहते है आने कातुवा केवा इचे गुजराती माईने आपड़े काका कोवा कहिये ची तो आब दाज पक्सियो तेमा आ पांजरा महता गीता चहक कर बोली आम जायने आम आजको लाइगो वे आज चरेत थोड़िक बोली दादाजी कुछ चिडिया तो हमारे घर के पास भी दिखाई देती है जेसे आजे चकली छे येने गोरई आके वाई पिछले साल पिकनिक पर हमने बाग में नाचता हुआ मॉर भी देखा था गया वक्त जयारे हमें पिकनिक मा गया था तीआरे नाच तो मॉर जोहलो होतो पच्छी तेनाथी जयरे आगण वी था तीआरे दादा जी ने गीता को बताया कि सबसे बड़ा पकसी सुतूर मुर्ग होता है सुतुर मुर्ग एटले के साहा मुरूग आ सव थी मोटू पक्सी छे एनी उचा एक घणी बधी होई छे मतलब के नाननों एव बाड़कोई एक बे वरस्नों बाड़कोई तेना थी प्रण आप पक्सी छे घणू मोटू नगणू उच्चू लागे छे एटलू मोटू वोई छे एनने साहा मुरूग केवाई छे हिंदी मा एनने सुतुर मुरूग केवाई छे वह देखो सुतुर मुरूग पेड की छाया में खड़ा है चो बाजू मा एक सुतुर मुरूग नामनू पक्सी छे यी पेड एरले के जाड़ाना छाया मा उभू छे केटला बजा पक्सियों पंखियों नी वात केड़ी सवती पेला जो तो रिंच जोवा मेड़ू पची भालू त्यार पची माचली जोवा मेड़ी बतक जोवा मेड़ी पची काचबो जोवा मेड़ो पचिदिया घर में आगर जोईए पचिदिया घर में हाथी और उट की सवारी बी कर सकते है हाथी ऊपर और उट उपर भेची याने तव्ण सवारी पन करी सको सामने आइसक्रिम का थेला है धेला मतलब के दुकान थेला अइसक्रिम का शीरिम दादा जी ने अपनी लकडी पिका येटले के पोतानी लाकडी तिया बाजुमाराई खी और गीता के लिए आइसक्रीम खरीदा गीता माटे थाई अन्य आइसक्रीम वेचा तो लिदू आइसक्रीम बधा लोकों ने भावे चे तमने लोकों ने बढ़ भावतु जसे केम दादा अन्य गीता बने थाकी चुईका था तो दादा अन्य गीता अवे बने थाकी गया था वे चीडिया घर के दर्वा जेसे बाहर आये चीडिया घर नोजे गेट तो तिनाथी बार आईवा बस पकड़ी और अपने घर आ गए बस मा बेसी और पोता ना घरे आवी गया तो सारू विद्यार्थी मित्रो आप आठने अपने अहियाज पूरो करिए